हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब के चैनल पर स्वागत है। मैं Dr.Nidhi Shukla आज आपके लिए class 10th का Science का Chapter 3 धातु एवं अधातु लेकर के आई हूँ। तो मेटल और नॉन मेटल्स में आज आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी और मैंने इन, चूँकि ये चैप्टर बड़ा है इसलिए मैंने इसको, इन वीडियोस को कई भागों में डिवाइड कर दिया है। तो ये पार्ट 1 है, इसमें आपको धातु एवं अधातु को सबसे फर्स्ट समझाया जाएगा। और हाँ बच्चों, इसको बहुत ही आसान शब्दों में बनाया है, जैसा कि आपको हर बार मेरी वीडियोस में देखने को मिलता है। तो प्लीज़ इसे पूरा वीडियो को ज़रूर देखें, नोट्स बनाएं और पढ़ाई करें।
बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर थर्ड धातु एवं अधातु, जो कि कक्षा 10 का विषय विज्ञान का थर्ड चैप्टर है। धातु एवं अधातु, जिसे इंग्लिश में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स बोला जाता है, इसे समझने से पहले मैं आपको बहुत सरल सा उदाहरण देती हूँ। इसको आप अपने दिमाग में इमेजिन कर लीजिए। अगर आप इसे दिमाग में बैठा लेंगे तो आपको ये आने वाला जो चैप्टर मैं पढ़ाने वाली हूँ ये बहुत आसानी से समझ में आएगा। देखिए बच्चों, आपने धातु एवं अधातु जब शब्द सुना तो हो सकता है आपको समझ में ना आ रहा हो कि कौन सी वस्तुएं धातु कहलाएंगी और कौन सी चीजें अधातु कहलाएंगी। लेकिन हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में हम धातुओं को भी देखते हैं और अधातुओं को भी देखते हैं। मैं आपको दो उदाहरण देती हूँ। इन दो उदाहरणों को आप अपने दिमाग में जब आप रख लेंगे ना, तो आपको धातु एवं अधातुओं के गुणों को याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस उन उदाहरणों को अपने दिमाग में रखिए और उनके गुणधर्मों को अपने आप आपसे बनते चले जाएंगे। पहला उदाहरण है, आपने लोहे के बर्तनों को अपने घरों में देखा होगा, जैसे बाल्टी, तसला, बहुत सारी चीजें लोहे की होती हैं और ये कहलाती है धातु। अब आप अधातु का उदाहरण देखिए, कोयला। कोयला सभी बच्चों ने देखा है ना, तो आप कोयले का उदाहरण याद रखिए। धातु में लोहे को याद रखिए, अधातु में कोयले को याद रखिए। मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि सिर्फ धातु में लोहा शामिल है या अधातु में सिर्फ कोयला शामिल है। मैंने आपको ये दो सरल उदाहरण इसलिए बताए क्योंकि आप इन दोनों उदाहरणों को अपने दिमाग में यदि रखेंगे तो आगे जो पढ़ने वाले हो ना, वो आसानी से समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन धातु एवं अधातु को समझना।
धातु एवं अधातु के भौतिक गुणधर्मों को देखते हैं। जो तत्व होते हैं ना, उनके गुणों के आधार पर धातु को और अधातु को डिवाइड किया गया है। यानी जो तत्व ज्ञात किए जा चुके हैं, उनके प्रॉपर्टीज के आधार पर उन्हें धातु में बांटा गया है और अधातु में बांटा गया है। क्लास नाइन्थ में हमने तत्वों के बारे में पढ़ा था और जाना था कि अब तक लगभग 100 से 110 से भी ज्यादा तत्वों की खोज की जा चुकी है। तो स्टूडेंट्स, इनके बारे में आप पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं, तत्वों के बारे में पढ़ चुके हैं ना, तो उन्हीं तत्वों को किसमें डिवाइड किया गया? मेटल्स में और नॉन मेटल्स में। यहाँ पर हम धातु एवं अधातु के भौतिक गुणधर्मों को समझेंगे। तो सबसे पहले हम धातु के भौतिक गुणधर्मों को देखते हैं। धातु के जो भौतिक गुणधर्म है, इसको समझने से पहले आइए हम धातुओं के कुछ उदाहरण को देख लें। इससे आपको ये समझ में आएगा कि धातु कहते किसे हैं। आपको मैंने पहला उदाहरण ही दिया था, लोहा। तो आप सबने लोहे को तो देखा ही होगा। कॉपर, कॉपर की भी वस्तुएं आपने अपने घर में देखी होंगी। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को भी देखा होगा, इसे भी धातु कहते हैं। जिंक या जिसे जस्ता, जस्ता भी कहते हैं, ये भी धातु का उदाहरण है। मैग्नीशियम, सीसा, सोडियम, सोना, चांदी, ये सारी चीजें भी क्या हैं? धातु हैं। आपने अपने घरों में इन सारी चीजों को देखा होगा, लेकिन अभी आपको नाम से समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन आप इन उदाहरण को देखने के बाद ये जान गए होंगे कि ये सब धातुएं कहलाती हैं। तो बच्चों, अब आपको समझ में आया होगा, हम इन्हें धातुएं कहते हैं। ठीक है, लोहा, कॉपर, एल्यूमिनियम, जिंक, मैग्नीशियम, सीसा, सोडियम, सोना, ये तो थे कुछ उदाहरण। अब आप अपनी कॉपी में ऐसे ही कुछ और लिस्ट बनाइएगा जिन्हें हम धातु कहते हैं। आपको जब ये लिस्ट मिल जाएगी ना, तब समझ में आएगा कि धातुएं कौन-कौन सी हैं। अब हम देखते हैं धातुओं के भौतिक गुणधर्म, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, धातुओं में क्या-क्या होता है? मैंने आपसे कहा था जब स्टार्ट करते समय कि आप अपने दिमाग में सिर्फ दो चीजों को याद रखिएगा, धातुओं में लोहे को और अधातुओं में कोयले को। अब आप चमक को देखिए, धातुओं में चमक होती है। धातु के इस गुणधर्म को धात्विक चमक या मेटालिक लस्टर भी कहते हैं। आपको जब जब हम नई बाल्टी या लोहे से बनी कोई नई वस्तु को लाते हैं, वो चमकती है ना, आपने देखा है उसे चमकते हुए? तो सोना भी चमकता है, चांदी भी चमकती है, पीतल भी चमकता है, कांसा भी चमकता है, तांबा भी चमकता है। ये सारी चीजों में क्या होती है? चमक। तो ये धातु का कौन सा गुण कहलाया? धात्विक चमक या मेटेलिक लस्टर का गुण कहलाया। अब हम देखते हैं कि धातुएं कठोर होती हैं, इसके गुण को कहते हैं कठोरता। सामान्यतः धातुएं कैसी होती हैं? कठोर होती हैं, यानी ज्यादातर धातुएं कठोर ही होती हैं। जैसे लोहे की बनी बाल्टी, स्टील के बने बर्तन, पीतल की बनी वस्तुएं, तांबे की बनी वस्तुएं, कॉपर की बनी, सब कैसी होती हैं? कठोर होती है ना। तो ज्यादातर धातुएं सामान्यतः कठोर होती हैं, लेकिन कुछ धातुएं इतनी मुलायम होती हैं कि उन्हें चाकू से भी काटा जा सकता है। तो वो कौन सी धातु होती है जिसे चाकू से काटा जा सकता है? सोडियम, लिथियम, पोटेशियम। ये ऐसी धातुएं होती हैं जिन्हें चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। इन पर एक क्वेश्चन भी आता है कि ऐसी कौन सी धातुएं हैं जिन्हें चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में पूछा जाता है। तो जब पूछा जाएगा कि ऐसी कौन सी धातुएं हैं या उन धातुओं का नाम बताइए जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है, तो हम क्या लिखेंगे? सोडियम, लिथियम या पोटेशियम। ये वे धातुएं हैं जो बहुत मुलायम होती हैं या अपवाद होती हैं। इसी प्रकार मरकरी या पारा जो धातु है वो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है। अब हम देखते हैं घनत्व। जो सामान्यतः धातुएं होती हैं उनका घनत्व का गलनांक बहुत उच्च होता है, यानी बहुत अधिक गलनांक वाली होती हैं। तो धातुओं का घनत्व और गलनांक दोनों ही उच्च होता है। इसमें भी एक अपवाद है, जो गैलियम और सीजियम होती है ना, उसका गलनांक बहुत कम होता है। इस पर भी एक क्वेश्चन परीक्षा में पूछा जाता है कि ऐसी दो धातुओं के नाम बताइए जिनका गलनांक बहुत कम होता है। उसमें आप लिखेंगे कि गैलियम और सीजियम का गलनांक बहुत कम होता है, यानी वे दो, दो धातुएं कौन सी हैं? गैलियम है और सीजियम, जिसका गलनांक बहुत कम होता है। लेकिन सामान्यतः धातुओं का गलनांक बहुत उच्च होता है। तो यहाँ पर गलनांक का क्या मतलब हुआ? जिस मैक्सिमम टेम्परेचर पर जो धातु है, मिनिमम टेम्परेचर पर धातु क्या हो जाए, गल जाए। जिस भी तापमान पर धातु गल जाए वह तापमान क्या कहलाता है, उसका गलनांक। तो यहाँ पर सीजियम और गैलियम का गलनांक बहुत कम होता है। अब हम देखते हैं आघात वर्धिता को। आघात वर्धिता का क्या मतलब होता है? तो कुछ धातुओं को पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है। अब जैसे सोना और चांदी, ये दो धातुएँ जो है ना, वो सबसे अधिक आघातवर्ध धातुएँ हैं। इसके अलावा लोहे को भी पीट करके पतली चादर बनाया जाता है। कुछ लोगों ने इन चादरों को देखा भी होगा। लोहे से बनी चादर आती है ना, कुछ लोग मकान की छत पर भी लगाते हैं। तो इनको पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है। धातुओं के उस गुण को जिसे में उन्हें पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है, उसे कहते हैं आघात वर्धिता। तो सोना और चांदी सबसे अधिक आघात वर्ध धातुएँ हैं। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सबसे अधिक आघात वर्ध धातुओं के नाम बताइए, या ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है कि सबसे अधिक आघात वर्ध धातु कौन सी है। तो एक है, पहली नंबर पर आती है सोना और फिर दूसरे नंबर पर आती है चांदी। बच्चों, इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, सोना और चांदी आघातवर्ध क्यों हुए? क्योंकि हम जो आभूषण पहनते हैं वो सोने और चांदी के पहनते हैं। तो आपने देखा कि सोने में पतले से पतला चादर, यानी कि बहुत पतली एक परत बनती है, जिसको, जिससे बहुत अधिक पतले करने के कारण ही आभूषण बनाए जाते हैं। इसलिए सोना जो है सबसे अधिक आघातवर्ध धातु है। अब हम जानते हैं कि इसमें और कौन सी प्रॉपर्टीज आती हैं। इसमें एक प्रॉपर्टीज है तन्यता। इससे भी एक क्वेश्चन आता है तन्यता से कि तन्यता किसे कहते हैं। जैसे पहले आपने पढ़ा आघातवर्धता, इससे भी दो नंबर का एक क्वेश्चन आया करता है कि आघातवर्धता किसे कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं तन्यता। तो तन्यता भी धातुओं का एक भौतिक गुण है। तन्यता का मतलब क्या होता है? तो कुछ धातुओं को पतले तार के रूप में खींचा जा सकता है, यानी कि उनके तार बनाए जा सकते हैं। मैंने आपको फिर कहा कि आप अपने दिमाग में लोहे को इमेजिन करके चलिए। लोहे के पतले पतले तार बनाए जाते हैं ना, जिनका उपयोग विद्युत में होता है ना, इस गुणधर्म को तन्यता कहते हैं। जैसे सोने के भी पतले से तार बनाए जा सकते हैं। एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर तक लंबा तार बनाया जा सकता है। तो ये हुआ इसका तन्यता वाला गुण, यानी धातुओं के पतले लंबे तार के रूप में खींचे जाने वाले गुण को तन्यता कहते हैं। एक क्वेश्चन इस पर भी बनता है कि तन्यता किसे कहते हैं।
ये है विद्युत व ऊष्मा के चालक। अब हम देखते हैं कि जो धातुएँ होती हैं ना, वो ऊष्मा की सुचालक होती हैं। कैसे? जब आप घर में खाना बनाते हैं ना, तो एल्युमिनियम, लोहे या स्टील के बर्तनों में बनाते हैं, तो ये सब ऊष्मा की सुचालक हुई ना, क्योंकि ऊष्मा देने पर ये क्या होती हैं, गर्म हो जाती हैं, तो ये सब ऊष्मा की सुचालक होती हैं। धातुएँ विद्युत की भी सुचालक होती हैं, इसलिए विद्युत के तार में इनका प्रयोग होता है। जो विद्युत के तार होते हैं ना, तांबे के तार और लोहे के तार, इन सब में विद्युत धारा का प्रयोग होता है ना। ये सब क्या हैं? धातुएँ हैं जिनमें विद्युत और ऊष्मा प्रवाहित हो जाती है। अब हम जानते हैं ध्वनिक, जिसे कहते हैं सोनोरस। ये ध्वनिक और सोनोरस क्या है? ध्वनिक मतलब ध्वनि। धातुएँ जिन्हें कोई कठोर पदार्थ के टकराने पर एक विशेष प्रकार की ध्वनि उत्पन्न करती हैं। इसका एक बहुत सरल सा उदाहरण बताती हूँ। आपने स्कूल में लोहे की घंटी देखी होगी ना, जो आपको हर पीरियड के बाद सुनाई देती है, वो भी तो लोहे के, लोहे की बनी होती है ना, और लोहा क्या है? धातु है। तो जब उसे हथौड़े से हम टकराते हैं तो घंटी की आवाज सुनाई देती है ना। तो आप आज अपना एक उदाहरण घर पर ही देखिएगा। आप किसी धातु की बनी वस्तु को किसी कठोर पदार्थ से टकरवाइएगा, फिर देखिएगा ध्वनि उत्पन्न होती है कि नहीं। इस गुण को सोनोरस कहते हैं। क्या कहते हैं? ध्वनिक या सोनोरस। अब हम देखते हैं अधातुओं के भौतिक गुणधर्म। अभी हमने देखे धातुओं के भौतिक गुणधर्म। तो बच्चों आप इन्हें कंपेयर करते चलिएगा, यानी तुलना करते चलिएगा। अब देखते हैं अधातुओं के उदाहरण। जैसे हमने धातुओं के उदाहरण देखे थे ना, लोहा, copper, aluminium, zinc, magnesium, sodium, सीसा, सोना। अब हम देखते हैं अधातुओं के उदाहरण। ये है hydrogen, oxygen, iodine, carbon, sulphur, chlorine. ये सब क्या हैं? अधातु हैं। तो ये हुए उनके कुछ एग्जाम्पल्स जिन्हें आप याद रखेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। अब आपको इन्हें एग्जाम्पल्स को देखकर समझ में आ गया होगा कि अधातु कौन-कौन सी हैं और धातुएँ कौन-कौन सी हैं। हम देखते हैं अब इनके भौतिक गुणधर्मों को। तो सबसे पहले देखते हैं चमक को। हमने अभी धातुओं में देखा था ना चमक का गुण, अब हम अधातुओं में देखते हैं चमक का गुण। अब आप मेरे एग्जाम्पल यानी कोयले को याद रख के चलिएगा।
तो हम देखते हैं कि अधातु में एक विशेष प्रकार की चमक नहीं पाई जाती, लेकिन हर में अपवाद होता है ना, इसमें भी अपवाद होता है। आयोडीन अधातु होते हुए भी कैसी होती है? चमकीली होती है, यानी इसमें चमक होती है। बाकी अधातुओं में एक विशेष प्रकार की चमक नहीं पाई जाती, लेकिन आयोडीन में चमक पाई जाती है। इससे भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों कि कौन सी ऐसी अधातु है जिसमें चमक होती है। तो ये ऑब्जेक्टिव में भी आता है, रिक्त स्थान में भी आता है और दो नंबर के क्वेश्चन में भी आता है। तो हम इसमें लिखेंगे कि वह अधातु कौन सी है? आयोडीन, जिसमें क्या होती है? चमक होती है। अब हमारा दूसरा प्रॉपर्टीज है कठोरता। अधातुएं कठोर नहीं होती। अब आप कोयले को थोड़ा सा दबा के देखिए, वो कैसा होता है? भंगुर होता है। भंगुर का मतलब टूट जाने वाला होता है ना कोयला। इसका मतलब वो बहुत कठोर नहीं होती। मैंने आपको बार बार कहा, आप कंपेयर करके पढ़िए, तुलनात्मक पढ़िए। तुलनात्मक पढ़ेंगे ज्यादा आसानी से धातु और अधातु को समझ पाएंगे। अब आप एक दिमाग में लोहे को बिठाइए और कोयले को भी बिठाइए। लोहा कैसा होता है? कठोर होता है ना, हाथ से तोड़ने पर टूटता तो नहीं है, लेकिन कोयला भंगुर होता है, टूट जाता है। यहाँ पर भी एक अपवाद है, जो हीरा है ना वो अधातु है, लेकिन हीरा बहुत कठोर होता है। तो यहाँ पर एक उदाहरण हमें मिला जिसमें हीरा अधातु हुए हुए कैसा है? कठोर होता है। इसका अगली प्रॉपर्टी है आघातवर्धता। हमने देखा कि धातुओं में आघातवर्धता का गुण भी पाया जाता है। अब हम देखते हैं अधातुओं में आघातवर्धता कैसी होती है। अधातु को पीट पीट कर लंबा चौड़ा नहीं किया जा सकता। कोयले को क्या लंबा चौड़ा किया जा सकता है? नहीं ना। तो ये अधातुएं धातुओं से आघातवर्धता में अलग होती हैं। तन्यता, तन्यता मतलब लंबे तारों के रूप में बदलना, और आघातवर्धता मतलब था पीट पीट कर चादर के रूप में बदलना। तो यहाँ पर हम देखते हैं तन्यता का गुण है कि नहीं। अधातु को पतले तार के रूप में नहीं खींचा जा सकता। कोयले को पतले तार के रूप में खींचा जा सकता है क्या? नहीं ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अधातु को पतले तार के रूप में नहीं खींचा जा सकता। अब हम देखते हैं विद्युत व ऊष्मा के चालक। अधातुएं विद्युत व ऊष्मा के चालक नहीं होते हैं। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप है जो अधातु होते हुए भी विद्युत का सुचालक होता है। आपने देखा यहाँ पर हर चीज का एक अपवाद होता है। अब हम देखते हैं।
अगली प्रॉपर्टी, अगला गुण, ठीक है, यहाँ पर हम देखते हैं घनत्व को। घनत्व, इनका घनत्व, अधातुओं के घनत्व और गलनांक बहुत कम होते हैं, जबकि धातु का घनत्व और गलनांक बहुत उच्च होता है। ध्वनिक, ये ध्वनिक नहीं होते। क्या कोयले को बजाने पर आवाज होती है? नहीं होती ना। इसका मतलब ये कैसे होते हैं? ध्वनिक नहीं होते। आपने देखा कि आप दोनों चीजों को तुलनात्मक पढ़िए, धातुओं को भी अधातुओं को भी, क्योंकि जो हमारे बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं उसमें धातु और अधातु के भौतिक गुणधर्मों में अंतर पूछा जाता है, तो आपको अंतर रटना ही नहीं पड़ेगा। बस अपने दिमाग में दो उदाहरणों को याद रखिए। इन दो उदाहरणों को अगर आप याद रखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा।
आपको मेरा ये वीडियो आज का कैसा लगा मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको इस वीडियोस में कोई परेशानी आती है तो मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर्स की लिंक दी जाती है, नीचे दी गई है, इस पर आप क्लिक करके मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पर लाइव स्ट्रीम में जुड़ सकते हैं और उसमें आप कोई भी क्वेश्चंस क्वेरी कर सकते हैं। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में भी आप मेरे से क्वेश्चंस कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके साथ ही लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और जिन बच्चों ने इन्हें सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको मेरे अगले वीडियोस का नोटिफिकेशन तुरंत मिलेगा।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।